Hello everyone, Ashutosh Pratihast this side and we are at the sixth episode of Polish Your Network Marketing Skills podcast series. पांच एपिसोड्स हम कंप्लीट कर चुके हैं, बहुत मजा आ रहा है सीखने में, सिखाने में, एंड मेरी भी सारी चीज़ें रिवाइज हो रही हैं जो मैंने अभी पिछले तीन साल के अंदर काम करते हुए बिल्ड किया। एंड अगर आपको कंटेंट अच्छा लग रहा है, लाइक करना बिल्कुल मत भूला करो आप, एंड कमेंट करके मुझे बताया करो कि कौन सा पार्ट आपको सबसे ज्यादा बढ़िया लगा। Alright, so will start this session. और आज के इस एपिसोड के अंदर हम सीखने वाले हैं बहुत ही ज्यादा important skill, that is follow up. Network marketing में बहुत बार आपने सुनी होगी ये बात, ये कहावत सुनी होगी कि fortune is in the follow up. Fortune मतलब जो किस्मत होती है, जो भाग्य होता है, वो follow up के अंदर है। बट ज्यादातर लोग follow up नहीं करते हैं। ये सबसे बड़ी आ, मतलब कह सकते हो आप बीमारी है या लेजीनेस है या सबसे बड़ा कारण है जिसकी वजह से लोग कामयाब नहीं होते, क्योंकि वो follow up नहीं करते हैं। उनको लगता है follow up करना is like being a chewing gum. Chewing gum बनने को ही follow up करना बोलते हैं, बट ऐसा नहीं है। प्रोफेशनल तरीके भी हैं follow up करने के, आप प्रोफेशनली भी follow up कर सकते हो, हरास करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ेगी। सो, इस एपिसोड के अंदर हम एक तो follow up सीखने वाले हैं, दूसरी चीज सीखने वाले हैं कि ऑब्जेक्शंस को प्रोफेशनली किस तरीके से हैंडल करना है हमने। सामने वाला जिस तरह के ऑब्जेक्शंस हमें करेगा तो ऑब्जेक्शंस को हैंडल करने के क्या क्या तरीके होते हैं। Alright, so will start it. सबसे पहले मैं आपको चार चार ऐसे पॉइंट्स बताने वाला हूं जिसको आपको दिमाग में रखना है follow up करते टाइम पे, बिल्कुल दिमाग में रख लेना आज से। तो पहला पॉइंट है कि follow up is something कि आपने पहले ही बोला कि आप ये करने वाले हो और आपने वो काम कर दिया। बात समझ गए? Follow up is कि आप वो काम करने वाले हो या आपने पहले ही बोल दिया और आपने वो काम किया, that is follow up. इसमें कोई भी अनएथिकल चीज नहीं है, कोई भी हरासमेंट नहीं है, आपने पहले ही बोल दिया। जैसे कि मैंने बताया था ना कि आप रिव्यू करने के लिए कोई टूल दोगे या फिर आप रिव्यू करने के लिए आप उसको बोलोगे कि शॉर्ट वीडियो मैं भेज रहा हूं, ठीक है, आपने एक शॉर्ट वीडियो भेजा और आपने पहले ही पूछ लिया। अगर आप लोगों को समझ नहीं आ रही हो बात कि मैं क्या बातें कर रहा हूं, तो इसका मतलब है कि आपने पहले के एपिसोड्स नहीं देखे हैं। आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जाके एपिसोड वन से शुरुआत करो और उसके बाद सिस्टमैटिक वे में अगर आप इस वीडियो पे देखोगे सारी चीजें तो आपको समझ आ जाएंगी और आप बहुत तरीके से चीजों को ग्रैब कर पाओगे, आप इंप्लीमेंट भी कर पाओगे। ऑलराइट, सो आप एपिसोड वन से जरूर देखें इस पूरे सीरीज को। अगेन, आपने रिव्यू करने के लिए टूल दिया, ठीक है, वीडियो बोली, दो मिनट की वीडियो या चार मिनट की वीडियो आपने उसको दी और उसी टाइम पे आपने स्केड्यूल कर ली कॉल कि इस टाइम पे हम कॉल पे बात करते हैं, राइट। उसने बोला कि हाँ जी इस टाइम पे आप कॉल कर सकते हो, इस टाइम पे कॉल पे बात करेंगे। रिमेंबर, मैंने बताया था ना आपको कि हम कुछ इस तरह से बात करने वाले कि सामने वाला बोलेगा, सामने वाला अपॉइंटमेंट फिक्स करेगा और अपॉइंटमेंट फिक्स हो चुकी है, आपने बोल रखा है उसको कि इस टाइम पे आप कॉल करने वाले हो और आपने वही काम किया, तो that is follow up. But ज्यादातर लोग क्या गलती करते हैं, एक्साइटमेंट में होते हैं, उनके अंदर लगता है कि हाँ हाँ सबको कॉल कर देंगे, पूरी दुनिया को कॉल कर देंगे। बट उसके बाद क्या होता है कि जब फिक्स हो चुकी है, मीटिंग फिक्स हो गई है या फिर कॉल फिक्स हो गई है, उस टाइम पे इंसान के अंदर आ जाता है आलस, या फिर इंसान के अंदर वो एनर्जी जो होती है वो फुस हो जाती है और वो इंसान follow up नहीं करता है, जिसकी वजह से रिजल्ट्स नहीं आते हैं। क्या आप करते हो? आपको आज अपने आप को नोटिस करना है, क्या आप करते हो? क्या आप एक कैलेंडर को मेंटेन करते हो, चाहे इलेक्ट्रॉनिक कैलेंडर हो, चाहे एक फिजिकल कैलेंडर पे आप सारी चीजें लिख रहे हो, चाहे कोई अलार्म सेट करते हो आप, रिमाइंडर सेट करते हो, आप नहीं करते ना?
अगर नहीं करते हो तो आज से करना शुरू करो और नीचे जाके कमेंट करो कि हाँ जी सर मैं आज से ये काम करना शुरू करूंगा। आपको हर किसी के साथ स्केड्यूल करना है कॉल्स को, और कॉल को स्केड्यूल करने के बाद निभाना है उस चीज को। आपने बोला कि आप कॉल करोगे तो आपको करना है, ठीक है। और उस टाइम पे फिर क्या होने वाला है, देखो दूसरे, दूसरा पॉइंट जो मैं आपको बता रहा हूं, दूसरा पॉइंट यह है कि हर बार कॉल करने का पर्पस यही होना चाहिए कि अगले कॉल की टाइमिंग को फिक्स कर लें, चाहे कॉल चाहे एक्सपोजर। अगर आप किसी से मिल भी रहे हो, ठीक है, हर मीटिंग का पर्पस ये होना चाहिए कि अगली मीटिंग कैसे फिक्स करी जाए। बात समझ रहे हो, अगली मीटिंग कैसे फिक्स करी जाए, यही आपका पर्पस होना चाहिए। ज्यादातर लोग यहाँ पे लैक करते हैं चीजों, ये नहीं समझ पाते। मैं खुद नहीं समझता था। हमें क्या लगता है कि हम किसी से मिल रहे हैं ना तो हमारा पर्पस ये है और मोटिव ये है, ठीक है, मिशन ये है कि हम सामने वाले को ज्वाइन करा के उठेंगे, हम प्रोडक्ट बेच के उठेंगे या ज्वाइन करा के उठेंगे। अगर हम किसी से कॉल पे बात कर रहे हैं तो फटाफट हमारा मोटिव क्या होना चाहिए कि हम इसको ज्वाइन करा दें, हम इससे बिलिंग करा दें, हम कस्टमर बना लें, या फिर हमारी सीसीज वीवीज जो भी होती हैं, ठीक है, वो हम डलवा दें। लेकिन यहाँ पे हम गलती कर बैठते हैं। हमारा मेन पर्पस पता है क्या होना चाहिए कॉल करने का या मिलने का, कि कॉल करने से पहले जो हमारा उसके साथ रिश्ता था और कॉल करने के बाद जो हमारा उसके साथ रिश्ता होने वाला है, इसके अंदर सुधार आ जाए और ज्यादा बढ़िया हो जाए, ठीक है, इसमें बढ़ोतरी आ जाए। बात सिर्फ फोकस सिर्फ इतना सा रखना और कॉल का रीजन ध्यान रखना, लिख लो कहीं पे, कॉल का रीजन सिर्फ इतना होना चाहिए कि अगली कॉल, मतलब उसमें कुछ ऐसे बात करो और कॉल तब तक मत रखो, खत्म मत करो जब तक आपकी अगली कॉल की टाइमिंग फिक्स ना हो जाए। अगर आपने ये काम नहीं किया तो समझ लो कि सामने वाला प्रोस्पेक्ट चला गया आपके हाथों से। बात समझ गए? तो आपको क्या ध्यान रखना है, जब आपने कॉल पे बात करनी शुरू करी तो आपने जो भी रिव्यू करने के लिए दिया था उसको मटेरियल, आप उससे पूछ सकते हो कि क्या आपने वो देख लिया, आपने उसको कंप्लीट कर लिया। दो ही आंसर है, या तो ना बोलेगा या हाँ बोलेगा। अब अगर उसको ना बोलता है, ना बोलता है तो वहां पे काफी लोग क्या हो जाते हैं, फ्यूरियस हो जाते हैं कि अरे सर आपने क्यों नहीं देखा, मेरे को लगा आप देख चुके होगे। बट फ्यूरियस बिल्कुल भी नहीं होना। आपको क्या बोलना है वहां पे, अगर उसने बोला कि नहीं देखा अभी तक, आप वहां पे बोल सकते हो कि चलो कोई बात नहीं, मैं मानता हूं इस बात को, अभी लाइफ काफी बिजी चल रही है सबकी, ठीक है, लाइफ काफी बिजी हो जाती है तो कोई बात नहीं, दिक्कतें हो जाती है। आप ये बताओ कि कब तक आप पक्का देख लोगे इसको, पक्का मतलब पक्का ही देख लोगे आप। देखो ये लाइन ना जरूर ऐड करना, कब तक आप पक्का देख लोगे इस चीज को, मतलब पक्का मतलब पक्का ही देख लोगे। ये पता है क्या, ये थोड़ा सा ऑकवर्ड लगेगा आपको, बट ये दो बार पक्का बोलने से ना या तीन बार पक्का बोलने से ये इफेक्ट बड़ा तगड़ा देता है। हंड्रेड मैंने खुद इंप्लीमेंट करके देखा है, ये इफेक्ट आपको बहुत तगड़ा देगा। आप उसको बोलोगे कि कब तक आप पक्का देख लोगे ये बता दो, पक्का मतलब पक्का ही देख लोगे, ठीक है। तो सामने वाले ने बोला कि हाँ इस टाइम तक देख लूंगा। अगेन आपको क्या करना है, सेम प्रोसेस को रिपीट कर देना, इस टाइम तक देख लूंगा, उसने बोला टाइम दिया, अब अगेन हमें फॉलो अप करना है, उस टाइम पे फिर पूछना है उससे कि देख लिया आपने, अच्छा कब तक देख लोगे, पक्का ही पक्का ही देख लोगे, मतलब रिपीट कर दो प्रोसेस को, ठीक है, रिपीट करना जरूरी है। अब अगर उसने बोला कि हाँ जी मैंने देख लिया, तो यहां पे अब बात यह आती है कि काफी लोग यहां दिक्कत कर देते हैं कि क्या लगता है आपको क्या करना चाहिए, कैसा लगा आपको, ऐसे सवाल पूछ लेते, कैसा लगा आपको। अब ये कैसा लगा आपको का जो आंसर है ना वो बहुत अलग-अलग जाता है। अच्छा लगा मुझे, अच्छा लगा, नहीं लगा मुझे, बेकार था, मीडियम मीडियम था, सोच के बताऊंगा, बहुत सारे ऑप्शंस आपने खोल के रख दिए। आपका सवाल कुछ ऐसा हो कि सामने वाला जवाब वैसा ही दे जो आपको चाहिए। तो सवाल आपको सिंपल सा पूछना है, जैसे मैं पूछता हूं, आपको सिंपल सवाल पूछना है कि आपको सबसे बढ़िया क्या लगा, सबसे बढ़िया क्या लगा, या फिर ये पूछो कि आप एक से लेके दस तक की रेटिंग अगर मैं बोलूं तो आप एक से लेके दस तक में कितनी रेटिंग दोगे। एक का मतलब बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं आया और बाकी का मतलब, अ, छह का मतलब एवरेज। ये बताओ चाहे मत बताओ, लेकिन बोलो कि एक से लेके दस तक अगर रेटिंग देने को बोलूं तो आप कितनी रेटिंग दोगे। सामने वाला कोई भी रेटिंग देगा ना, एक से ऊपर कोई भी रेटिंग दे रहा है तो इसका मतलब उसको थोड़ा बहुत इंटरेस्ट आया है। बाकी फिर उससे उसके बाद आप पूछ सकते हो कि आप मुझे ये बताओ कि मैं आपकी कैसी हेल्प कर सकता हूं कि आपकी रेटिंग जो है वो दस तक जाए and we can start it straight away. तो वो आपसे जो भी ऑब्जेक्शंस उसके दिमाग में होंगे वो ऑब्जेक्शंस पूछेगा वहां पे एंड आप उसको इजीली कन्वर्ट कर सकते हो। बट बात क्या है, अगेन हमें ध्यान इस बात पे रखना है कि हमारा कॉल का पर्पस ये होना चाहिए कि हम अगली बार कॉल पे बात कब करेंगे। उसको कुछ ना कुछ टास्क दो, उसको बोलो कि आप ये वीडियो देखो, आपको मैं कुछ भेज रहा हूं, आपको कोई मटेरियल भेज रहा हूं, आप ये पढ़ लेना, आप वहां पे मिल लेना, लेकिन अगली बार हम कब बात करें, ये कब तक देख लोगे आप, ये कब तक पढ़ लोगे आप, अगली बार हम कब बात करें। अब अगले प्रो-, अ, अगले मैं आपको कंसेप्ट पे लेके चल रहा हूं, जो दो पॉइंट्स मैंने बताए। तीसरा पॉइंट क्या है, बहुत ध्यान से समझना। एक इंसान को देखो, हमारा पर्पस क्या है इस बिजनेस के अंदर, हमारा पर्पस है कि लोगों को एजुकेट करना और लोगों को हम प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग दे पाए, ठीक है। लोग जो अंधे हुए पड़े हैं ना, जिनको दिख नहीं रही दुनिया किस तरह से चल रही है, किस तरह से काम कर रही है, जो ब्लाइंड लोग हैं, उनकी हेल्प कर पाए कि भाई चीजों को देखो, थोड़ा अवेयरनेस बढ़ाओ, मार्केट में क्या चल रहा है, ठीक है। तो वहां पे क्या है कि आपको कम से कम चार से छह बार कॉल पे बात करना जरूरी है, या फिर पर्सनली मिलना जरूरी है। अगर आप फिजिकली बिजनेस बिल्ड कर रहे हो तो मिलना जरूरी है, चार से छह एक्सपोजर्स होने चाहिए। और अगर आप कॉल पे बात कर रहे हो तो चार से छह बार कॉल पे बात होनी चाहिए आपकी, तभी आप लोगों को प्रॉपर तरीके से एजुकेट कर सकते हो। तभी आप लोगों को देखो, अगर आप तुरंत तुरंत चाहोगे ना कि भाई तुरंत ही कर ले, ठीक है, रिलेशनशिप बिल्डिंग आपको करनी ही नहीं है, तो यहां पे आपका रेशो बहुत कम आएगा, बहुत बहुत। आप इस बात को समझिए, आपको एक बात समझाना चाहता हूं मैं, क्या आप यहां पे सिर्फ पैसा कमाने आए हो या यहां पे आप लोग भी कमाने आए हो, या आप लॉन्ग टर्म बिजनेस करने आए हो? अगर आप सिर्फ पैसा कमाने आए हो ना, तो आप रिलेशनशिप बिल्ड नहीं करोगे, लोगों का आप पे ट्रस्ट नहीं होगा और आप आगे दौड़ पीछे छोड़ वाले हिसाब किताब के अंदर चले जाओगे। आप बहुत पैसा कमाओगे, बट आप पैसा कमाने की आड़ में ना बहुत लोगों को खराब कर चुके होगे, आपने बहुत लोगों का नेटवर्क सत्यानाश कर दिया होगा, बहुत लोगों को नेगेटिव कर दिया होगा, फॉलो अप ना करके, उनको प्रॉपरली एजुकेट ना करके, ठीक है। तो मैं ये चाहता हूं, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप अगर किसी से बात करते हैं ना, तो वहां पे आपको उनको प्रॉपरली एडुकेट करना है। अगर वो हमारे साथ बिजनेस करेगा तो भी बहुत बढ़िया, अगर नहीं भी करेगा ना तब भी वो Network Marketing के बारे में कभी गलत नहीं बोलेगा, क्योंकि आपने उसको प्रॉपर एजुकेशन दी थी, राइट। तो चार से छह बार एक्सपोजर होना चाहिए, बातचीत होनी चाहिए आपकी, और आपको प्रॉपरली एडुकेट करना है। इसके अंदर एक और फायदा आपको होने वाला है कि सामने वाले का जो रिलेशन बिल्डिंग है ना, आप अपनी फ्रेंडशिप को बहुत स्ट्रांग कर सकते हो उसके साथ, आपके पास मौका है और हर बार कुछ ना कुछ टास्क दो, आपको अपने सिस्टम के अंदर बनाना है कि आपको टास्क कैसे देना है। टास्क दो, रिव्यू करने के लिए बोलो और दोबारा कॉल करो और फिर बात करो, फिर बात करो। बार बार जब आप लूप में बात करोगे तो उसका ट्रस्ट कैसे बिल्ड नहीं होगा, आप खुद सोचो, ठीक है। अगला चौथा पॉइंट जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं, दिमाग में रखना, आपको अपने कॉल के टाइमिंग्स को कंप्रेस करना है। ऐसा नहीं है कि आज बात करी तो दो दिन बाद बात करूंगा, तीन दिन बाद बात करूंगा, एक हफ्ते बाद बात करूंगा, नहीं। जितना ज्यादा उसको टाइम मिलेगा उतना ज्यादा लाइफ में डिस्ट्रैक्शंस होती है, उतना ज्यादा वो अलग-अलग चीजों के अंदर बिजी हो जाएगा और फिर उतना ज्यादा पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है उसके बिजनेस को ज्वाइन ना करने की और उसको उसके भाग जाने की, राइट। तो बात ये समझनी है हमें कि हमें कॉम्प्रेस करना है टाइमिंग को। अभी अगर बात कर हो रही है हमारी तो चार घंटे बाद बात होगी, पांच घंटे बाद बात होगी, कल बात हो जाएगी, बट ऐसा नहीं है कि आपने चार दिन का टाइम दे दिया, एक हफ्ते का टाइम दे दिया, फिर गलत हो जाएगा। तो आपको कॉम्प्रेस करना है टाइमिंग को, ये बात समझ आ गई। तो फॉलो अप करते टाइम पे आपको बस इन्हीं बातों का ध्यान रखना। अब आते हैं कि क्वेश्चंस एंड ऑब्जेक्शंस पे। ऑब्जेक्शंस जब सामने वाला इंसान आपके ऊपर पुट करता है तो आपको उस टाइम पे ऑब्जेक्शंस को कैसे हैंडल करना है। देखो, जब आप रिक्रूटमेंट करने के लिए निकलते हो तो हर स्टेप के अंदर आपको अलग-अलग क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आपको अलग-अलग तरह के ऑब्जेक्शंस, भांति-भांति के लोग मिलते हैं, भांति-भांति का एक्सपीरियंस होता है उनका, और अलग-अलग तरह के क्वेश्चंस आपसे पुट किए जाते हैं, पूछे जाते हैं। कई बार तो ऐसा भी होता है लोग कूल दिखने के लिए क्वेश्चन निकाल के लाते हैं, कूल दिखने के लिए क्वेश्चन की कि उनको ये फील करवाना होता है सामने वाले को कि भाई मैं इतना आसान नहीं हूँ, इतनी आसानी से बिजनेस के अंदर नहीं आऊंगा। तो कूल दिखने के लिए भी कई बार क्वेश्चंस आते हैं हमारे दिमाग में और लोग हमसे पूछते हैं, राइट। बट हमें ये ध्यान रखना है, बहुत लॉजिकली और बहुत सेंसिबली हमें क्वेश्चंस को हैंडल करना होता है, क्योंकि अगर तो हम डिफेंसिव दिख गए, ठीक है, डिफेंसिव हमने प्रिटेंड कर दिया वहां पे, तो लोगों के दिमाग में डाउट आ जाएगा कि ये कुछ गलत है, कहीं कुछ झोल है। और अगर हम ऑफेंसिव हो गए, हमने उसके साथ बदतमीजी से बात कर दी, ठीक है, हमने उसके साथ मतलब तू तड़ाक करके बात कर दी या फिर ऐसा कर दिया, थोड़े गर्म हो गए हम वहां पे, तो फिर क्या होगा, हम वैसे ही भगा देंगे, खदेड़ देंगे अपने प्रोस्पेक्ट को। तो देखो, हमारा मेन पर्पस क्या है, दोबारा से एक बार रिफाइन कर रहा हूं मैं। मेन पर्पस है लोगों को एजुकेट करना, अंधे लोग जो ब्लाइंड लोग हैं उन ब्लाइंड लोगों को दिखाना, उनकी हेल्प करना कि वो देख पाए दुनिया को, ठीक है। हमारा मेन पर्पस ये है। हमारा मेन पर्पस ये नहीं है कि हम किसी आर्ग्यूमेंट के अंदर फंसे और आर्ग्यूमेंट को जीतें, बिल्कुल भी ये मेन पर्पस नहीं है, क्योंकि अगर जीत भी गए तो हम बंदे को लूज कर देंगे और पैसा तो नहीं आने वाला। अगर कोई आर्ग्यूमेंट आप जीत भी जाते हो तो बंदा आपको पसंद नहीं करने वाला है, वो इंसान आपको पसंद ही नहीं करेगा, और जब पसंद नहीं करेगा तो वो आपके साथ बिजनेस भी नहीं करेगा। आप करके देख लेना, अगर आपका मन करे तो आप किसी के साथ आर्ग्यूमेंट करके कभी देख लेना, बट मैं आपको स्ट्रांगली सजेस्ट करूंगा कि कभी भी हमें आर्ग्यूमेंट के अंदर नहीं फंसना है, हमें हार मान लेनी है, कोई बात नहीं है, लेकिन हमारा मेन पर्पस क्या है, हम लोगों को एडुकेट करने वाले हैं, हम उनकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ाने वाले हैं। तो देखो, किसी भी तरह का ऑब्जेक्शन आया ना, दो ही कैटेगरी के ऑब्जेक्शंस होते हैं मार्केट के अंदर।
पहली कैटेगरी है ये कि लोगों को खुद पे भरोसा नहीं होता, लोगों को खुद की कमियां दिख रही होती हैं, और दूसरी प्रॉब्लम यह है कि लोगों को Network Marketing पे भरोसा नहीं होता, लोगों का Network Marketing की प्रॉब्लम्स दिखती हैं। ठीक है, दो ही मेजर ऑब्जेक्शंस होते हैं, जितने भी ऑब्जेक्शंस होंगे ना वो इन दोनों में से किसी एक कैटेगरी के अंदर आते हैं। ठीक है, पहली कैटेगरी के अंदर किस तरह के सवाल होते हैं कि मेरे पास पैसे नहीं है, मेरे पास टाइम नहीं है, तो लोगों को अपने ऊपर भरोसा नहीं होता कि मैं कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा, मैंने सीखा नहीं, मेरे पास एक्सपीरियंस नहीं है। तो इस तरह के जो ऑब्जेक्शंस होते हैं वो किस कैटेगरी के अंदर आते हैं कि मेरे को खुद पे भरोसा नहीं है, मैं कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा। और क्या ये एमएलएम है, क्या ये पिरामिड स्कीम है, क्या ये पॉन्जी स्कीम है, क्या ये भाई ये वैसा वाला काम तो नहीं है, इसमें वैसा वैसा तो कुछ नहीं करना पड़ता होगा, इसके अंदर मैं दोस्तों को खराब नहीं करने वाला, यार मेरे दोस्त खराब मानेंगे। ये कौन सी कैटेगरी का है? ये उस कैटेगरी का है जिसको हम Network Marketing, मतलब कहीं ये Network Marketing तो नहीं है, Network Marketing पे जिन लोगों का भरोसा नहीं होता, ये उस कैटेगरी के क्वेश्चन है। तो पहली कैटेगरी वाले क्वेश्चन को हमें किस तरीके से हैंडल करना है बहुत ध्यान से समझना। एक बहुत ही बड़ा फॉर्मूला है, बहुत टाइम से चलता आ रहा है, बहुत बड़े-बड़े लीडर्स ने इस फॉर्मूला के बारे में डिस्कशन करी हुई है। That is feel felt found. Feel felt found, आपको बहुत समझना पड़ेगा इस बात को। देखो, अगर सामने वाले ने बोला कि मेरे पास पैसे नहीं है, अब कई सारे लोग किस तरीके से उसको हैंडल करने लग जाते हैं कि ऐसी कैसे बात बोल दी आपने, पैसे नहीं है, आपके हाथ में फोन है, वो फोन बिना पैसों के थोड़ी आया है, आपके पास ये है, आपके पास वो है, बिना पैसों के थोड़ी आया है। तो वहां पे देखो, समझो इस बात को, आप ये जरूर कर सकते हो, इस तरीके से भी बात कर सकते हो, बट तब जब आपने एक पोजीशन हासिल कर ली है और सामने वाला इंसान आपके जैसा बनना चाहता है, तब आप इस तरह के अप्रोच को यूज कर सकते हैं। बट जब इनिशियल लेवल पे है तो आपको हम्बली बात करनी है लोगों से, और वहां पे आप क्या करने वाले हो, अगर आप किसी ने बोला पैसे नहीं है तो आप वहां पे बोल सकते हो कि ब्रदर मैं बिल्कुल एग्जैक्टली फील कर सकता हूं कि आप क्या फील कर रहे हो। ठीक है, फील फेल्ट फाउंड। आपने क्या बोला कि I have felt the same way the way you are feeling right now, मैंने सेम चीजें फील करी है, मेरे पास भी एक टाइम पे पैसे नहीं होते थे। यहाँ पे स्टोरी टेलिंग लेके आ जाओ। ठीक है, आप अपनी स्टोरी को ऐड कर दो या फिर आप किसी भी इंसान की स्टोरी जिसको आप जानते हो आपकी कंपनी के अंदर और उसकी स्टोरी सिमिलर है आपके सामने बैठे हुए प्रोस्पेक्ट के साथ। ठीक है, तो आपने अपनी स्टोरी को इंक्लूड कर दिया कि मेरे पास भी सेम ऐसा है दिन मैंने देखा है, मैं फील कर सकता हूं ब्रदर कि कैसी फीलिंग है अभी, मतलब आप क्या फील कर रहे हो मैं बिल्कुल फील कर सकता हूं। मेरे पास भी पैसे नहीं होते थे, मेरे पास तो इतने भी पैसे नहीं थे कि मैं मतलब बस ट्रांसपोर्ट भी अफोर्ड कर सकूं, या इस तरह से आपने अपनी स्टोरी बनाई। फिर आपने बोला कि देन आई फाउंड, मतलब फिर मैंने सोचा, फिर मुझे ये प्रोजेक्ट मिला, Network Marketing मिली और मैंने इस पे डिस्कस मतलब पूरा स्टडी किया और फिर मैंने सोचा, I found कि अगर मैं आज इसके अंदर काम नहीं करता हूं तो आज जो मेरी सिचुएशन है वही मेरी सिचुएशन दो साल बाद भी होने वाली है। अगर आज मेरे पास पैसे नहीं है तो दो साल बाद भी मेरे पास पैसे नहीं होने वाले हैं। एंड देन मैंने इसके ऊपर सोचा, समझा, and then I started the business. तो आपको नहीं लगता कि, आप मुझे बताओ कि आपको नहीं लगता अगर हम इस चीज पे काम करना शुरू कर दें तो हमारी जिंदगी में बदलाव, अगर आज हम बोल रहे हैं कि हमारे पास पैसे नहीं है तो हमें कल बोलने की नौबत ना आए कि हमारे पास पैसे नहीं है। ठीक है, और अगर इन केस कभी ऐसा होता है कि आपको भी फील हो रहा है कि सामने वाले के पास सच में पैसे नहीं है, तो आप मुझे बताओ, अगर आप उसको सच में एक तरीका दे दो, जेन्युइन सा तरीका दे दो जिससे वो मेहनत करके अपने पहले लेवल को अचीव कर सकता है, बहुत आसानी से अपने पहले लेवल को अचीव कर सकता है बिना ज्यादा पैसा इन्वॉल्व किए हुए अपनी मेहनत से, तो उसके लिए भी बहुत बढ़िया हो जाएगा और आपके लिए भी बहुत बढ़िया हो जाएगा। सो, अगर आपको याद ना हो, मैंने आपको बहुत बार बोला है, 18th of December को एक सेशन होने वाला है जिसके अंदर आपके इन्हीं दो मेजर प्रॉब्लम का सोल्यूशन मैं देने वाला हूँ एंड बहुत मजा आने वाला है। आपको एक ऐसा तरीका मिल जाएगा जिससे आप सामने वाले इंसान को, अपने प्रोस्पेक्ट को हमेशा एक विजन दे पाओगे कि हाँ एवरीथिंग इज पॉसिबल, ऑलराइट। एंड उसका जो वीडियो का लिंक है, जिस वीडियो के अंदर मैंने पूरी डिटेल में बताया हुआ है उस सेशन के अंदर क्या-क्या सीखने को मिलेगा आपको, वो वीडियो का लिंक मैं आपको आई बटन पे दे रहा हूँ। आई बटन मतलब आपके स्क्रीन पे टॉप राइट कॉर्नर पे, ऊपर की तरफ टॉप राइट की तरफ टॉप राइट कॉर्नर पे आई बटन का लिंक आएगा। वहां पे आप टैप करोगे तो आपको वीडियो खुल जाएगी और इस वीडियो के अंदर आप देख पाओगे कि क्या-क्या चीजें आपको सीखने को मिलने वाली है आपको 18 दिसंबर के सेशन के अंदर। ऑलराइट, तो उसके अंदर आप रजिस्ट्रेशन जरूर कर लेना। और एक बहुत ही तगड़ा मैं बताता हूँ, ये ई बुक का बताता हूँ मैं। ई बुक के अंदर मैंने एक बहुत ही अच्छा सोल्यूशन दिया था, पैसे नहीं है उसका। अगर आप चाहो तो आप उसको यूज कर सकते हो। मैं पहली बार पॉडकास्ट के अंदर अपना पेड कंटेंट दे रहा हूँ। करना क्या है, आप उसको बोल सकते हो कि ब्रदर एक बात बताओ मुझे, बहुत लॉजिकल, जब कोई इंसान कोई ऑब्जेक्शन पुट करता है ना, तो ऑब्जेक्शन के टाइम पे आपको उसको कन्विंस नहीं करना है, आपको कुछ ऐसा करना है जिससे सामने वाला आपको कन्विंस करे। बात समझ रहे हो? आपको उसको कन्विंस नहीं करना है कि ब्रदर मेरी बात सुनो, ये ऐसे कर लेंगे वैसे कर लेंगे, नहीं, आपको उसको सामने वाले को सीधा पहला पॉइंट ये बोलना है कि ब्रदर देखो मेरे पास बहुत सारे लोग हैं, I have so many people जिसको मैं समझा सकता हूं इस बिजनेस के बारे में, जिन्होंने मुझसे पूछा भी हुआ है इस बिजनेस के बारे में। तो आप ना अगर ये ऑब्जेक्शन आपका असली है तो तो सही बात है, मैं आपको कुछ ना कुछ सोल्यूशन दूंगा, बट अगर आप मना करना चाहते हो लेकिन आप कर नहीं पा रहे मुंह पे, तो प्लीज मना कर देना। मतलब ये मत सोचना कि मुझे बुरा लग जाएगा या ऐसा भी कुछ होगा। प्लीज मुझे बता दो कि आपका ये जो ऑब्जेक्शन है ये जेन्युइन है या सिर्फ आप मना करने का मना कर नहीं पा रहे हो और इस वजह से आप इधर उधर घुमा घुमा के बातें कर रहे हो। सीधा सीधा स्ट्रेट अवे बता दो आप मुझे। ये एक लाइन बोलने से सामने वाला बहुत कंफर्टेबल हो जाता है। अगर उसको सीधा मना करना होगा वो मना कर देगा, आपका टाइम बच जाएगा, आपको टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। और अगर उसका सच में जेन्युइन ऑब्जेक्शन होगा ना तो वो बोल देगा कि नहीं नहीं भाई मेरा जेन्युइन ऑब्जेक्शन है, जेन्युइन ऑब्जेक्शन है। और हमें ऐसे ही लोग, देखो जो लोग टाइम पासर्स है ना, जो टाइम पास करने के लिए आते हैं, वो हमें वैसे भी नहीं चाहिए इस बिजनेस के अंदर। जो मना करना चाहते हैं पर अलग अलग तरीके ढूंढ रहे हैं मना करने के, वो हमें ऐसे भी नहीं चाहिए बिजनेस के अंदर। उसने बोला कि ऑब्जेक्शन मेरा जेन्युइन है, मेरे पास सच में पैसे नहीं है। तो आप उससे दोबारा पूछो कि मतलब आप बिजनेस करना चाहते हो, ये बात पक्की है। वो बोलेगा हाँ भैया मैं बिजनेस करना चाहता हूं। फिर उससे पूछो आर यू श्योर आप बिजनेस करना चाहते हो, आर यू श्योर आप ये काम करना चाहते हो? भैया सच बता रहा हूं मैं ये करना चाहता हूं बट मेरे पास पैसे नहीं है। अब ये हाँ यहाँ पे क्या हो रहा है आप थोड़ा सा नोटिस कीजिए, यहाँ पे वो इंसान आपको कन्विंस करने पे लगा हुआ है, ना कि आप उसको कन्विंस करने पे लगे हो। वो कह रहा है कि भाई मैं सच में करना चाहता हूं, मुझे कोई तरीका दे दो प्लीज। अब क्या करना, अब आपने कुछ ना कुछ एग्जाम्पल के थ्रू, जैसे मैं बताता हूं आपको कि आप उसको ये समझा सकते हो कि ब्रदर एक बात बताओ, मान के चलते हैं आपके पास बिल्कुल भी एक रुपया नहीं है, फूटी कौड़ी नहीं है, ठीक है, या मेरे पास फूटी कौड़ी नहीं है। आप अपने आप को भी एग्जाम्पल की तरह से लेके आप वहां पे अपने आप का एग्जाम्पल लेके भी बता सकते हो ताकि उसको बुरा ना लगे। तो आप बोल सकते हो कि यार मान लो मेरे पास पैसे नहीं है और मान के चलते हैं कि मेरे फादर साहब हैं, आप अपना एग्जाम्पल या उसका एग्जाम्पल या किसी थर्ड पार्टी का एग्जाम्पल किसी का भी ले सकते हैं, जस्ट फॉर एन एग्जाम्पल समझना कि मान के चलो ब्रदर आपके पास एक भी रुपया नहीं है और आपके फादर साहब रात को कहीं से आ रहे थे और रात को अचानक ही कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग होती है, कुछ मिसकम्युनिकेशन होती है जिसकी वजह से आपके फादर को जेल हो जाती है और आपको ये बात पता लगती है और आपको पता लगता है कि रातों रात हमें बेल करवानी है अगर, तो हमें पंद्रह हजार रुपए का बेल करवाना पड़ेगा, पंद्रह हजार रुपए जाके सबमिट करने पड़ेंगे। अब मुझे ये बताओ कि क्या आपके पास अगर पैसे नहीं है तो आप बेल करवाओगे अपने फादर का या नहीं करवाओगे? वो क्या बोलेगा, मैं बिल्कुल करवाऊंगा भाई, बिल्कुल करवाऊंगा। कैसे करवाओगे? अरेंज करके करवाऊंगा, करवाना पड़ेगा, पापा को जेल से निकालना पड़ेगा। तो आप उससे सीधी सीधी बात पूछ सकते हो कि जिस फाइनेंशियल जेल के अंदर अभी तक हम लोग हैं, ठीक है, आज तक हम हमेशा इतने बड़े हो गए फिर भी हम बोल रहे हैं पैसे नहीं है, तो ये फाइनेंशियल जेल ही तो है एक तरीके का। इस जेल से निकलने के लिए अगर कुछ पैसों को अरेंज करना पड़ जाए तो क्या हम उसको नहीं करवाएंगे? हम उसको जरूर करवाएंगे। तो आपको मैं बता दूं, ई बुक के अंदर मैंने दो तीन इसी तरीके के बहुत अच्छे अच्छे तरीके दे रखे हैं ई बुक के अंदर। तो आप चाहो, अगर आपने अभी तक नहीं पढ़ा है, आप ई बुक को भी ले सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर उसका लिंक डाल दूंगा। और अगर आपने पढ़ी हुई है तो दोबारा से रिवाइज कर लोगे, आपको बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। तो इस तरीके से जिन लोगों को पर्सनल अपने ऊपर बिलीफ ना हो, उनका ऑब्जेक्शन आप फील फेल्ट फाउंड से बहुत आसानी से क्लियर कर सकते हो। और अब चलते हैं जिन लोगों का ऑब्जेक्शन हो कि Network Marketing तो नहीं है, चेन सिस्टम तो नहीं है, अरे यार ये लोगों को तो नहीं जोड़ना पड़ेगा, हमें अपने दोस्तों को तो नहीं बताना पड़ेगा। वहां पे आप सिंपल, मैं आपको बहुत अच्छा तरीका बता रहा हूं, डिजिटल Network Marketing बोलो लोगों को। लोगों को बोलो कि Network Marketing नहीं है भाई, ये digital network digital network marketing के बारे में सुना है तुमने? सामने वाला क्या बोलेगा, नहीं यार डिजिटल Network Marketing के बारे में तो नहीं सुना मैंने। पता है तुम्हें क्या होता है Network Marketing के बारे में? फिर पूरा जितनी भी प्रॉब्लम्स होती है ना Network Marketing के बारे में, Network Marketing के अंदर कि लोगों को चिपकना पड़ता है, ये करना पड़ता है, वो करना पड़ता है, जो आपको सुनने को मिलती है लोगों से, वही सेम बात है आप प्रोस्पेक्ट को बोल दो कि भाई Network Marketing में तो ऐसे ऐसे काम करना पड़ता है, ये ये करना पड़ता है, लोगों के पास चिपकना पड़ता है, लोगों से मिलने जाना पड़ता है, ये सारी प्रॉब्लम्स होती है। तो Network Marketing तो है ही नहीं, लोगों के पीछे पड़ना पड़ता है। लेकिन डिजिटल Network Marketing के अंदर ऐसा कोई भी काम नहीं है। डिजिटल Network Marketing में सारी चीजें मैग्नेटिक मार्केटिंग के ऊपर होती हैं, ठीक है। ये भी बात मैंने डिटेल में objection handling के अंदर ई बुक के अंदर डिस्कस की हुई है। तो आप वहां पे अपनी टीम का एक यूएसपी बता सकते हो कि आपकी टीम किस तरह से काम करती है, आपका सिस्टम किस तरीके से काम करता है। आपको च्युइंगम मार्केटिंग नहीं करनी, आपको मैग्नेटिक मार्केटिंग करनी है, ठीक है। और आप सिंपल, अगर कोई इंसान ज्यादा ही वो हो रहा है कि Network Marketing तो करनी ही नहीं है, Network Marketing तो नहीं है, तो घबराने की जरूरत नहीं होती। यहां पे आपको सिंपली उससे पूछना होता है कि आपको पता है Network Marketing के बारे में, आपके पास मतलब आपका कोई एक्सपीरियंस है क्या Network Marketing के बारे में? तो सामने वाला आपको बोलेगा कि हाँ जी मेरा एक्सपीरियंस था। अगर उसका रहा होगा तो वो जरूर बोलेगा कि मेरा एक्सपीरियंस था इसके अंदर, Network Marketing में मेरा एक्सपीरियंस था। अब आपने सिर्फ एक सवाल पूछ के ना उसको थोड़ा ओपन अप कर दिया, उसको बोलो कि क्या एक्सपीरियंस था मुझे बता सकते हो। सामने वाला बताएगा कि अरे मेरे दोस्त ने मेरे को ज्वाइन करवाया हुआ था, ये चीज थी वो चीज थी, वहां पे एक कंपनी थी। तो आप वहां पे पूछोगे कि क्या लगता है आपको, आप वहां पे मतलब कामयाबी नहीं मिली तो रीजन क्या था? तो वो बोलेगा कि भाई मैंने सोचा कि चार पांच लोगों को ज्वाइन कराऊंगा, ज्वाइन नहीं हुए लोग और फिर मेरा धीरे धीरे इंटरेस्ट लूज हो गया। तो आप वहां पे अगला सवाल पूछ सकते हो कि क्या आपको लगता है कि पूरी मेहनत आपने करी थी, प्रॉपर तरीके से मेहनत करी थी? वो खुद बोल देगा कि नहीं यार मेहनत तो इतनी ज्यादा नहीं करी थी, राइट। तो आप वहां पे पूछ सकते हो कि भाई ये Network Marketing, आप मुझे बताओ कि Network Marketing की गलती थी या शायद आपकी टाइमिंग में कुछ प्रॉब्लम थी, मतलब उस टाइम पे सही टाइम नहीं था या कोई भी दिक्कत हो सकती है, पर्सनल दिक्कतें हो सकती है। वो बोल देगा आपको कि Network Marketing की तो नहीं थी दिक्कत, दिक्कत तो हो सकता है मेरी ही पर्सनल हो। तो उसके बाद आप एक तरीके से आपने ना उसके अंदर जो गुबार भरा पड़ा है उसको निकालना है अपने को। लोगों से बात करने में प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए, आपके अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए। अगर वो इंसान खुद एक्सपीरियंस्ड है तो उसके तरीके से आप हैंडल कर सकते हो। अगर उस इंसान ने, ज्यादातर लोग 90% तो ऐसे मिलेंगे जिसने खुद एक्सपीरियंस नहीं किया हुआ है, जिसके आसपास के लोगों ने, किसी ने, बुआ ने, किसी के मामा ने, किसी के चाचा ने, किसी ना किसी ने एक्सपीरियंस किया हुआ है। तो वहां पे आप उसको एक ही बात समझा सकते हो कि मेरे भाई, स्कूल के अंदर जब हम जाते हैं तो माँ बाप क्या सिखाते हैं कि टॉपर के साथ बैठो या फेलियर के साथ बैठो। हर फील्ड के अंदर, हर स्किल्स के अंदर कुछ सक्सेसफुल लोग होते हैं, कुछ फेलियर्स होते हैं। हमें किसके साथ बैठना चाहिए, हमें किसकी बात सुननी चाहिए, फेलियर की या सक्सेसफुल इंसान की? तो वो अपने आप बोल देगा सक्सेसफुल की। माँ बाप क्या सिखाते हैं कि बेटा जो पढ़ाई करता है, जो टॉपर होता है उसके साथ जाके बैठो, यही तो सिखाते हैं ना माँ बाप। तो अभी अगर आपके वो वाले भैया फेल हो गए तो हमें उनकी सुननी चाहिए या यहाँ पे बहुत सारे लोग पैसा कमा रहे हैं हमें इनकी सुननी चाहिए। लेकिन ये सारी बातें बोलने से पहले आपका रैपो फॉर्म होना चाहिए, आपका कनेक्शन उसके साथ बहुत स्ट्रांग होना चाहिए। अगर आपको सिस्टमैटिक वे में ये सारी चीजें जाननी है, 18 December के सेशन के अंदर बहुत डिटेल में बहुत सारी चीजों पे बात होने वाली है। सो मेक श्योर आपने उसके अंदर रजिस्टर कर लिया होगा। ऑलराइट, सो objection handling, आपको सिर्फ इतना सा ध्यान रखना objection handling पे, लोगों को सिर्फ दो डाउट्स होते हैं। पहला डाउट कि क्या मैं इस काम को कर पाऊंगा, दूसरा डाउट कि क्या ये कंपनी या ये अपॉर्चुनिटी या ये Network Marketing बिजनेस सच में काम करता है। सच से अगर आपने मास्टर कर लिया, आपको बड़ा खेलने से कोई नहीं रोक पाएगा। मेरी बात को गांठ बांध लेना। So I will see you in the next episode. नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताना आज के एपिसोड में आपको सबसे बढ़िया पार्ट क्या लगा। एंड टिल the time, BadaKhelteHai। Bye bye, bye bye.